फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Electrical Cable में यूज़ होने वाले पाउडर के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Electrical Cable में कौन-कौन से टाइप ऑफ पाउडर यूज़ किए जाते हैं, कौन से टाइप ऑफ एप्लीकेशन में कौन से टाइप का पाउडर का केबल हम लोग यूज़ करते हैं, ये भी आज हम लोग देखेंगे। क्विकली मैं आपको पांच ऐसे पाउडर के नाम बताऊंगा जो बहुत फ्रीक्वेंटली अलग-अलग एप्लीकेशंस के लिए Electrical Cable में यूज़ किए जाते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं टेलकम पाउडर की। देखिए, talcum powder basically low current applications वाले केबल में यूज़ किए जाते हैं, यानी कि हमारे घर में जो कंप्यूटर्स यूज़ होते हैं या ऑफिस में जो कंप्यूटर्स यूज़ होते हैं, इन कंप्यूटर में जो केबल का हम लोग यूज़ करते हैं, उन केबल में जो टाइप ऑफ पाउडर हम लोग यूज़ करते हैं वो होता है basically talcum powder. Talcum powder use करने के पीछे का पर्पस सिर्फ इतना है कि आपका जो केबल है और आपका जो रबर रेसिन है, ये दोनों आपस में स्टिक नहीं होनी चाहिए, केबल आपके रबर रेसिन के साथ चिपकना नहीं चाहिए। इस चीज़ को सॉल्व करने का जो, इस पर्पस को सॉल्व करने का जो काम है वो टेलकम पाउडर करता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि जो भी कंप्यूटर में हम लोग जो केबल यूज़ किए हैं उसको छीलने पर आपको जो वाइट कलर का पाउडर देखने को मिल रहा है, ये सिंपल टेलकम पाउडर है और इसका पर्पस सिर्फ ये है कि आपका केबल आपके रबर रेसिन के साथ स्टिक नहीं होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आता है मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर। देखिए, जो हाई करंट एप्लीकेशंस वाले केबल होते हैं उनमें जो White Powder यूज़ होता है वो बेसिकली मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर ही होता है। यहाँ दोस्तों आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि हाई करंट एप्लीकेशन में हम लोग मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर का यूज़ क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे का क्या पर्पज़ है। तो देखिए, किसी भी केबल में जब high magnitude of current continuously flow होता है तो उस केबल में हीट लॉसेस होने लगते हैं। ये हीट लॉसेस बेसिकली इसलिए हो रहे हैं क्योंकि हर केबल का खुद का एक इंटरनल रेजिस्टेंस होता है और जब कंटिन्यूस करंट फ्लो होगा या हाई मैग्नीट्यूड ऑफ करंट जब किसी भी केबल में फ्लो होगा तो उसके प्रोपोर्शनेट ही आपके हीट लॉसेस भी उस केबल में जनरेट होंगे, क्योंकि केबल का एक खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस भी है। अब ये जो हीट लॉसेस जनरेट हो रहे हैं, केबल में जो एबनॉर्मल हीटिंग हो रही है, उस हीटिंग से आपके केबल को प्रोटेक्ट करने का काम मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर का होता है। टेक्निकल टर्म्स में आप इसको ऐसे भी डिस्क्राइब कर सकते हैं कि जो मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर होता है इसका इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत कम होती है। इसका मतलब ये है कि आपके केबल का जो कोर है, इन दो कोर के बीच में एक तरीके से इंसुलेशन का काम आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर करके देता है। जब भी केबल में एबनॉर्मल हीटिंग होगी, जब भी केबल में हीट लॉसेस होंगे, तो केबल के अंदर जो कोर है, जैसे अगर थ्री कोर का मान लीजिए केबल है, तो दो कोर आपस में हीट लॉस के वजह से डैमेज नहीं होने चाहिए, उसको इंसुलेशन प्रोवाइड करने का काम आपके मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर का भी होता है। वैसे केबल में खुद के भी इंसुलेटिंग लेयर्स यूज किए जाते हैं, पर जो मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर है इसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कम होने के वजह से ये एक एडिशनल इंसुलेशन का काम आपके केबल में करता है। यहाँ दोस्तों आप एक पॉइंट और ऐड कर सकते हैं कि जिन केबल में हम मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर का यूज़ कर रहे हैं वो केबल फायर प्रूफ भी होती है, यानी कि जो फायर प्रूफ केबल होते हैं वहाँ पर भी मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर केबल में यूज़ किया जाता है।
इसके बाद दोस्तों आता है स्वेलेबल पाउडर। देखिए जो स्वेलेबल पाउडर होते हैं ये बेसिकली उन केबल्स में यूज़ किए जाते हैं जहां पर मॉइस्चर कंटेंट का डेंजर बहुत ज़्यादा होता है या जहां पर केबल अंडरग्राउंड गया रहता है या पानी के अंदर से गया रहता है। बेसिकली बात यह है कि अगर आपको ये डर है कि आपका जो केबल है ये पानी में एक्सपोज हो सकता है या ये हाई मॉइस्चर कंटेंट में एक्सपोज हो सकता है, तो आपको ऐसे केबल का यूज़ करना चाहिए जिसमें स्वेलेबल पाउडर का यूज़ किया गया है, क्योंकि जो स्वेलेबल पाउडर है ये आपके केबल को मॉइस्चर कंटेंट से भी बचाता है, या अगर आपका केबल अंडरग्राउंड गया है या अंडर वाटर गया है तो ऐसे एप्लीकेशन में भी हम लोग इन केबल्स का यूज़ करेंगे जहां पर स्वेलेबल पाउडर हमने यूज़ किया है। इसके बाद दोस्तों आता है चॉक पाउडर। देखिए चॉक पाउडर बेसिकली उन एप्लीकेशंस में यूज़ किया जाता है, उन इंडस्ट्रीज़ में या उन एरियाज़ में यूज़ किया जाता है जहां पर फायर हजार्ड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसे कि अगर कोई केमिकल इंडस्ट्रीज़ है या कोई रिफाइनरी है या आपकी इंडस्ट्री में ऐसा कोई एरिया है जहां पर फायर हजार्ड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ऐसे एरियाज़ में आपको चॉक पाउडर वाला केबल यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जो चॉक पाउडर वाले केबल होते हैं ये भी बहुत अच्छे फायर प्रूफ होते हैं। तो अगर मान लीजिए कल को कोई एक्सप्लोजन होता है या किसी भी तरीके का फायर हजार्ड होता है तो ये जो केबल है ये उस हीट को सस्टेन कर सकते हैं। इसलिए ऐसे एप्लीकेशंस में जहाँ फायर हजार्ड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है वहाँ आप मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर वाला केबल भी यूज़ कर सकते हैं, पर ज़्यादा अच्छा तो ये रहेगा कि आप चॉक पाउडर वाला केबल ऐसे पर्टिकुलर स्पेशल एप्लीकेशंस में यूज़ करें। तो दोस्तों ये कुछ पांच ऐसे पाउडर्स थे जो अलग-अलग एप्लीकेशंस के लिए केबल में यूज़ किए जाते हैं। ये एक बहुत अच्छा टॉपिक है, इस बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो इस बारे में अगर आपका अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई हो, अगर आपको नई चीज़ आज पता चली हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.